हमको कह रहा है A uniform ladder of mass 10 kg leans against a smooth wall, uh, making an angle of 53 degree with it. The other end rests on a horizontal floor. Find the normal force and the frictional force that the floor exerts on the ladder. अब सबसे पहले हम लोग ये देख लेते हैं कि लेडर है, इसकी लेंथ गिवन है हमको, ठीक है। अब ये कॉन्टैक्ट फोर्स है, यहाँ पे जो रॉड पे फोर्स लगेगा वो लगेगा इस डायरेक्शन में, perpendicular to the surface, that is N one. ये एंगल 53 मेरे को गिवन है। रॉड के सेंटर ऑफ मास से जो सेंटर ऑफ मास पे जो फोर्स लगेगा वो होगा gravity force, that is W. उसके बाद रॉड की जो लेडर है उसकी टेंडेंसी है इधर स्किड होने की, इसीलिए इस पे जो फ्रिक्शन फोर्स लगेगा उस इस डायरेक्शन में लगेगा। और अगेन जैसे यहाँ पे भी normal force perpendicular to surface था, यहाँ पे भी normal force perpendicular to surface होगा। अब यहाँ पे मेरे को नॉर्मल फोर्स निकालना है। ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए जो भी वर्टिकल फोर्स है, क्योंकि मेरे को ये दे रखा है कि जो रॉड है, जो लेडर है, ये इक्विलिब्रियम में है। इक्विलिब्रियम का मतलब वर्टिकल इक्विलिब्रियम भी है, यानी कि जितने फोर्स नीचे और ऊपर की डायरेक्शन में लग रहे हैं वो बैलेंस्ड हैं, और रोटेशनल इक्विलिब्रियम पे भी है। तो किसी भी पॉइंट के अबाउट मैं रोटेशन इसका देखूँ तो वो भी बैलेंस्ड है, इसलिए ये अपनी जगह पे टिकी हुई है, ठीक है। तो नीचे लगने वाले फोर्सेस कौन-कौन से हैं आप देखो, नीचे लगने वाला फोर्स है डब्ल्यू और ऊपर लगने वाला फोर्स कौन सा है एन टू। तो ये दोनों फोर्सेस बैलेंस्ड हैं, तो N two equals to W, एक तो ये इक्वेशन हो गई। दूसरा लेफ्ट और राइट साइड वाले लगने वाले फोर्सेस हैं N one equals to F, ये दोनों भी बैलेंस्ड हैं तभी रॉड ऐसे टिकी हुई है, ठीक है। तो N one equals to F आ जाएगा, ये मेरी एक और इक्वेशन हो गई। अब ये जो लेडर है ये रोटेशनल इक्विलिब्रियम पे भी है। अब देखो टॉर्क, क्योंकि रोटेशनल इक्विलिब्रियम पे है तो टॉर्क लग रहा होगा, और जो टॉर्क होगा वो बैलेंस्ड टॉर्क होगा, ठीक है। किसी फोर्स की वजह से टॉर्क होगा क्लॉकवाइज डायरेक्शन में और दूसरे फोर्स की वजह से होगा टॉर्क एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, और उन दोनों का मैग्नीट्यूड सेम होगा। तो मैं टॉर्क किसी भी पॉइंट के अबाउट निकाल सकता हूँ, इधर इसके अबाउट भी निकाल सकता हूँ, इसके अबाउट भी निकाल सकता हूँ, इसके अबाउट भी निकाल सकता हूँ, लेकिन हम यहाँ पे बी पॉइंट के अबाउट ही क्यों निकाल रहे हैं? आप हमेशा ध्यान रखिए कि हम टॉर्क उसी पॉइंट के अबाउट निकालना प्रेफर करते हैं जिस पॉइंट के about maximum number of forces लग रहे होते हैं, क्योंकि जिस पॉइंट के अबाउट फोर्सेस लग रहे हैं वो फोर्सेस तो टॉर्क को प्रोड्यूस ही नहीं करेंगे, ठीक है ना। ये इसको समझ सकते हो आप। अगर मेरे को टॉर्क निकालना है इस पॉइंट के अबाउट और इस पॉइंट के ऊपर ही मैं फोर्स लगाऊं तो वो कोई टॉर्क प्रोड्यूस ही नहीं करेगा। सपोज अगर मेरे पास ये कोई दरवाज़ा है, ठीक है ना, इसको देखो आप, ये कोई दरवाज़ा है, ये इसका हैंडल है और यहाँ से हिंज्ड है दरवाज़ा। इधर फोर्स लगाऊंगा तो दरवाज़ा इधर चला जाएगा, घूमा ना दरवाज़ा। इधर फोर्स लगाऊंगा तभी दरवाज़ा इधर घूमेगा। लेकिन अगर इधर जहाँ पे हिंज्ड है दरवाज़ा वहीं पे फोर्स लगाऊं, या तो इस डायरेक्शन में लगाऊं या ऊपर से लगाऊं या नीचे से लगाऊं, किसी भी एंगल से कहीं से भी लगाऊं, अगर एक्सिस ऑफ रोटेशन पे फोर्स लगाऊंगा तो टॉर्क ही नहीं आएगा ना।
ऐसे ही यहाँ पे ये दोनों जो फोर्सेज हैं ये टॉर्क देंगे ही नहीं, तो मेरे ये दो, दोनों फोर्सेज की वजह से टॉर्क नहीं आएगा, तो मेरी जो इक्वेशन बनने वाली है ना वो ईजी बनेगी और छोटी बनेगी, तो कैलकुलेशन में ईजी रहेगा। तो स्मार्ट वर्क करते हुए चलना है ना अपन को, हार्ड वर्क करना है और स्मार्ट वर्क भी करना है साथ में। देखिए आगे, अब बी पॉइंट के अबाउट मैं टॉर्क निकालता हूँ। इन दोनों फोर्सेस की वजह से टॉर्क नहीं है, इस फोर्स की वजह से देखिए टॉर्क, ये हो गया मेरा एन वन फोर्स। अब टॉर्क क्या होता है, ये एक्सिस ऑफ रोटेशन है, इस एक्सिस ऑफ रोटेशन से परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करो। किसके perpendicular? Line of action of force. Line of action of force ये है, फोर्स इस लाइन के अबाउट लग रहा है, ये सीधी लाइन जो है ना, ये फोर्स वाली लाइन, इसको आप इधर भी एक्सटेंड कर सकते हो, पीछे भी ले जाओ। तो ये जो पूरी लाइन है ना, ये line of action of force है, ठीक है। अब line of action of force का परपेंडिकुलर डिस्टेंस, इससे एक्सिस ऑफ रोटेशन से परपेंडिकुलर, ये हो गया परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ठीक है। तो ये वाला डिस्टेंस मल्टीप्लाई बाय ये वाला फोर्स, तो ये वाला डिस्टेंस कितना है, ए ओ के बराबर ही है ना। तो मैं यहाँ लिखूंगा torque about point B N one force की वजह से N one into A O. दूसरा फोर्स है ये वाला, अब ये भी टॉर्क, ये कैसा टॉर्क प्रोड्यूस कर रहा है एन वन फोर्स, ऐसे घुमाना चाह रहा है ना इसको, और ये कैसे घुमाना चाह रहा है, ऐसे। तो देखो एक घुमा रहा है इसको एंटी क्लॉकवाइज, एक घुमा रहा है इसको क्लॉकवाइज, दोनों बैलेंस्ड है इसलिए नहीं गिर नहीं रही है, ठीक है ना, लेडर गिर नहीं रही, सीधी सी बात है। तो डब्ल्यू इंटू सी बी, इसको देखो आप, ये है मेरा एक्सिस ऑफ रोटेशन। अब इस एक्सिस ऑफ रोटेशन से इस force, line of action of force पे परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दो, ये परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दी, ठीक है। तो ये वाला डिस्टेंस मेरे को निकालना है, निकाल लेंगे, ट्रिगोनोमेट्री लगानी है भैया, सिंपल सी लगेगी। ये 53 एंगल गिवन है, इसकी लेंथ भी गिवन है, तो आप ट्रायंगल्स की साइड निकाल सकते हो, ये तो मैथ्स है अब, ठीक है। तो हमने ए ओ की वैल्यू निकाल ली ट्रिग्नोमेट्री से, सी बी की वैल्यू भी निकाल ली ट्रिग्नोमेट्री से, क्लियर। वैल्यूज पुट कर देंगे, 53 साइन 53 कॉस 53, सॉल्व करेंगे, एन वन आ गया मेरा। अब एन वन आ गया तो एन वन से मेरा एफ भी आ जाएगा, ठीक है। और एफ अगर मेरा आ गया तो मेरे पास एन टू भी आ जाएगा, क्योंकि N two is equals to W है और N one equals to two by three W है। तो देखिए आप इसको यहाँ से हम देख सक-, देख सकते हैं कि N two equals to W है और N one equals to two by three W है। तो N two equals to W, W की वैल्यू हमने निकाल ली है, तो यहाँ से डब्ल्यू की वैल्यू निकाल लेंगे, वो होगी three N one by two, और एन वन की वैल्यू है ही हमारे पास, सॉरी डब्ल्यू की वैल्यू हमको क्वेश्चन में गिवन है, ठीक है। तो डब्ल्यू की वैल्यू हमने डाली, एन टू आ गया हमारे पास, इधर भी डब्ल्यू की वैल्यू डालेंगे, एन वन आ जाएगा हमारे पास, और एफ भी आ जाएगा, क्योंकि एफ और एन वन सेम है, तो हमारे पास सारे आंसर आ जाएंगे, ठीक है। तो इसी मेथड से हमको क्वेश्चन को सॉल्व करना है। Thank you so much.